हम लोग आज Nisargadatta Maharaj और एक भाई साहब उनसे मिलने आए हैं और एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है, सभी स्पिरिचुअल टीचर्स meditation करने के लिए कहते हैं, तो meditation का पर्पस क्या है? कोई भी इंसान meditation क्यों करता है? ये सवाल उन्होंने पूछा और Nisargadatta Maharaj जवाब दे रहे हैं। हमारे बाहर की दुनिया, इस फिजिकल वर्ल्ड को निसर्ग कहते हैं, ये सेंसेशन की और एक्शंस की दुनिया है। इसको हम ज़्यादातर लोग समझते हैं, लेकिन हमारे अंदर की दुनिया जो विचारों की और फीलिंग्स की है, वो कैसे काम करती है, इसके बारे में हम लोगों को बहुत कुछ पता नहीं है। ऐसा लगता है रैंडम है सब कुछ। तो meditation का जो सबसे प्राइमरी पर्पज़ है वो ये है कि आप कॉन्शियस हो सकें आपके अंदर में क्या हो रहा है, साथ ही साथ आप फेमिलियर हो सकें। जैसे बाहर की दुनिया में, जैसे मैं आपको मिलता हूँ, बार बार मिलता हूँ, तो आपसे मैं फेमिलियर हूँ, आपके स्वभाव से मैं फेमिलियर हूँ, आपकी भाषा से मैं फेमिलियर हूँ, लेकिन अपने अंदर की फीलिंग्स के साथ हम लोग बहुत फेमिलियर नहीं हैं। उसी फेमिलियरिटी को बढ़ाने के लिए, अपने अंदर की फीलिंग्स और थॉट्स के साथ फेमिलियर होने के लिए, अपनी इनर लाइफ के साथ कंफर्टेबल होने के लिए, उसके प्रति कॉन्शियस होने के लिए meditation किया जाता है। ये प्राइमरी पर्पस है। तो ये तो हो गया प्राइमरी पर्पस, लेकिन अल्टीमेट पर्पस भी है एक, और वो है दुनिया में सारी लाइफ्स का, जिसको भी आप कह सकते हैं कॉन्शियसनेस का, जो भी कॉन्शियस बीइंग है, जहाँ से भी ज़िंदगी आती है, उसके सोर्स तक पहुँचना, ये है अल्टीमेट पर्पस meditation का। और इसी के साथ साथ एक और बड़ी खास बात है, अगर कोई आदमी meditation की प्रैक्टिस करता है रेगुलर बेसिस पर, तो हमारे कैरेक्टर पर भी उसका असर पड़ता है, हमारे चरित्र पर। ओह, हम लोग को ये बात पता नहीं है कि जो चीज़ हम नहीं जानते अपने बारे में, उसके हम गुलाम हो जाते हैं। हम उस चीज़ के गुलाम होते हैं जो हम नहीं जानते हैं, और जो चीज़ हम जानते हैं, हम भले इस चीज़ को अभी एहसास न करते हों, लेकिन जिस चीज़ को हम जानते हैं हम उसके मालिक हो जाते हैं। अभी कल ही मैं वैभव को पता, बता रहा था, नहीं आपके साथ बैठा हुआ था मैं, गैम्बलिंग इंडस्ट्री को हमने समझा था। गैम्बलिंग इंडस्ट्री एक खास तरह के बायस पे काम करती है, उसका नाम पॉसिबिलिटी बायस। इस आइडिया के हम मालिक हो गए। अब बहुत मुश्किल होगा हम लोगों को गैम्बलिंग करना। पहले ये था कि अगर दस रुपये लगा दिया तो क्या पता हज़ार रुपये कमा लें, लेकिन अब पता है कि हज़ार रुपये कमाने की पॉसिबिलिटी कितनी है, <laughs> ऑलमोस्ट नील।
तो जो चीज़ हम जानते हैं उसके हम मालिक होते जाते हैं। हम सब के अंदर में ढेर सारी वाइसेस हैं। वाइसेस मतलब कमियां, गलतियां, ऐसी चीज़ें जो हम चाहते हैं ना हो। जैसे किसी को आदत होती है झूठ बोलने की, कभी-कभी हमारे अंदर में जेलसी होती है, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो हम चाहते हैं ना रहे, उसको बोलते हैं वाइस। बहुत सी कमज़ोरियां हैं, और जब हम उसको अपने अंदर में डिस्कवर करते हैं, उसको समझते हैं, उसके कारण समझते हैं, उसकी वर्किंग समझते हैं, उसी समझने के प्रोसेस में, उसी जानने के प्रोसेस में हम उसको ओवरकम कर लेते हैं, हम उसको जीत लेते हैं। जिसको भी बड़े-बड़े साइकोलॉजिस्ट बोलते हैं, अरे आदमी का जो mind है वो कॉन्शियस है और सबकॉन्शियस है, अनकॉन्शियस है, अनकॉन्शियस बहुत बड़ा है। एग्जाम्पल दिया जाता है टिप ऑफ द आइसबर्ग कि आदमी का mind ऊपर का जो टिप है वो तो है कॉन्शियस mind, लेकिन अंदर का गहरे वो बहुत बड़ा है, वो है सबकॉन्शियस या तो अनकॉन्शियस। निसर्ग कहते हैं जो भी अनकॉन्शियस है वो डिसॉल्व हो जाता है जब वो कॉन्शियस में लाया जाता है। और जैसे ही आपका अनकॉन्शियस डिसॉल्व होता है तो उसमें से एनर्जी रिलीज होती है और mind को एक पूर्ति की फीलिंग आती है। जो पहले असंतोष था, डिस्टर्बेंस था, इसको वैसे भी हम लोग रोज़ एक्सपीरियंस करते हैं। आपको नहीं पता आपकी चाबी कहाँ है, चाबी कहाँ है, चाबी कहाँ है, और आपको पता है चाबी कहाँ है। मन को शांति मिल गई। तो ये आदमी बोलता है ठीक है, मन शांत हो जाता है, मैं आपकी बात समझ गया, लेकिन शांत मन का यूज़ क्या है? अब जो मैं कहूँगा उसको काम मत बना लीजिएगा कि कल से मुझे प्योर विटनेस बनना है। सुनिएगा और सुन के समझ जाइएगा। अगर ना समझ में आए तो फिर से सुनिएगा। जब मन शांत हो जाता है, हम अपने आप को ऐसे जान पाते हैं जैसे प्योर विटनेस, साक्षी की तरह। हम एक तरह से विदड्रॉ कर लेते हैं। जैसे कोई भीड़ में लोग खड़े हों और किसी को मार रहे हों या जिंदाबाद मुर्दाबाद कर रहे हों, आप भी उस भीड़ में खड़े हैं, लेकिन अचानक से आपको पता चला अरे मैं तो इन लोगों की बातचीत से बिल्कुल अग्री नहीं करता हूँ। आप बगल वाले से पूछते हैं भैया किस चीज़ के बारे में मोर्चा चल रहा है, तो बताता है भैया एजुकेशन के बारे में चल रहा है, और आप तो उसके हिस्से है ही नहीं, गलती से अनकॉन्शियसली आ गए थे। फिर आप पीछे खिसक जाते हैं। ऐसे ही जब आपका मन शांत होता है तब आप पीछे खिसक जाते हैं, विदड्रॉ कर लेते हैं। किससे?
एक्सपीरियंस एंड एक्सपीरियंसर से। हम सबके रोज़ रोज़ ढेर सारे एक्सपीरियंसेस होते हैं, निकलना चाहते हैं, निकल नहीं पाते हैं। हमारे कन्फ्यूजन के एक्सपीरियंस, दुख के एक्सपीरियंस, स्पिरिचुअल लोगों को तो फिजिकल बॉडी के एक्सपीरियंस से फ्री होना है। तो सभी एक्सपीरियंसेस में से हम विदड्रॉ कर लेते हैं और हम सबके अंदर में कॉन्शियस mind में हमारे थॉट्स, हमारे इमोशंस और हमारी बॉडी में से एक चीज़ निकल के आती है, उसको बोलते हैं एक्सपीरियंसर। वही बकबक करता रहता है। तो उससे भी हम अलग हो जाते हैं। हम अलग होकर के कहाँ खड़े होते हैं? प्योर अवेयरनेस में। प्योर अवेयरनेस का एक फोटोकॉपी हमारे पास अभी भी एक्सपीरियंस के रूप में है, गहरी नींद। उस समय बॉडी सोती है और हम किसी भी एक्सपीरियंस के साथ नहीं होते हैं, सारे एक्सपीरियंसेस से अलग हो जाते हैं, लेकिन उसमें हम बेहोश होते हैं। जब मन शांत होता है और हम अलग हो जाते हैं तो वो प्योर अवेयरनेस होती है। एक्सपीरियंस और एक्सपीरियंसर के बियॉन्ड होता है प्योर अवेयरनेस। कोई एंटिटी हमारे अंदर में है जो अपने आप को आराम करने के लिए बॉडी से डिसआइडेंटिफाई कर लेती है, mind से डिसआइडेंटिफाई कर लेती है जब हम सोते हैं। तो जब जगते हैं तो वही चीज़ अचानक से फंस जाती है। पता है कहाँ फंसती है? हमारी पर्सनालिटी में। वो फंस जाती है ढेर सारी सेल्फ आइडेंटिफिकेशन में। हमारे सारे थॉट्स गहरे में सेल्फ आइडेंटिफिकेशन है, हमारी प्रॉब्लम्स के साथ आइडेंटिफिकेशन है, हमारी एस्पिरेशंस के साथ, हमारी आइडियल्स के साथ। बहुत से गोल्स कॉन्शियस हैं, बहुत से सबकॉन्शियस हैं। इसलिए कभी-कभी रैंडमली दुख आता है, स्ट्रॉन्ग दुख, कि कुछ किया नहीं ज़िंदगी में। और ये ऐसा नहीं कि उस आदमी को आता है जिसने कुछ नहीं किया, केवल उसको आए, उसको भी आता है जिसने बहुत कुछ किया है। हम लोगों को अंदर से लगता है कि हम कुछ हैं और उसी के साथ हम आइडेंटिफाई करते हैं। तो हमारी पर्सनैलिटी बार-बार ये हमको बताती है, ये सोचती है कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ।
सोचती है।
ये सब चलता रहता है। जब आप शांत होते हैं ये सब चलता रहता है, लेकिन दूर हट करके बॉडी की तरह। याद है हम लोग कृष्णमूर्ति की बायोग्राफी पढ़ रहे थे, तो कृष्णमूर्ति अपनी बॉडी से अलग हो गए थे और उनकी बॉडी रो रही थी, परेशान हो रही थी और वो अलग थलग खड़े थे। याद है एक बार वो पुपुल जयकर के साथ थे तब, और एक बार शुरू शुरू में। हमारे साथ सपने में भी होता है, गहरी नींद में जब हम सपना देखते रहते हैं तो इसी I am this I am that के साथ चलता रहता है, लेकिन उसमें हम फंसे रहते हैं। लेकिन जब आप अलग हो जाते हैं, जब शांत होते हैं, आप विटनेस हो जाते हैं, प्योर अवेयरनेस के साथ खड़े होते हैं, तो आपकी बॉडी और mind तो काम करता है, लेकिन आप दूर खड़े होते हैं विटनेस की तरह। ये आदमी पूछता है कि एक, एक मेरी थियरी, बस इस आदमी की अपनी खुद की एक थियरी है। वो पूछ रहा है कि क्या हमारी बॉडी में जो आत्मन है, जो गॉड है, जिसको हम सेल्फ कहते हैं, क्या उसका काम नहीं है कि हमारी बॉडी की एनर्जी को ऊपर घसीट कर ऊपर ले जाए ताकि उसको आत्मन का एक्सपीरियंस हो? अरे भाई, जब खुद ही वो आत्मन है, जैसे पानी में अगर आप कोई हवादार चीज़ डाल दें, कोई गुब्बारा डाल दें पानी से भरा हुआ, समुद्र में डाल दें, तो अपने आप ऊपर आ जाता है। तो आत्मा भी तो बहुत हाई एनर्जी की है, तो बॉडी को भी ऊपर की तरफ क्यों नहीं खींच लेती? क्या उसका ये काम नहीं है? तो निसर्गदत्त कहते हैं ये लेवल्स का सवाल नहीं है, तुम्हारे हिसाब से लो लेवल और हाई लेवल ये तुम्हारा हिसाब किताब है। आत्मन के लिए लेवल का सवाल नहीं, उसके लिए सब कुछ एक समान है। आत्मन के हिसाब से गुणाज मैटर करता है, गुण। meditation एक ऐसी एक्टिविटी है जिसको हम सात्विक कह सकते हैं, इंटेलिजेंस की, इंटीग्रिटी की एक्टिविटी है। और meditation का मेन काम है हमारे बॉडी में से तमस को पूरी तरह से ख़त्म कर देना, इनर्शिया को, अंधेरे को, अज्ञान को, और साथ ही साथ रजस को भी। जो भी इमोशंस हैं वो सारे के सारे इमोशंस meditation के लिए डिस्ट्रैक्शन है, डिस्टर्बेंस है। meditation में हम धीरे धीरे प्योर सत्व में चले जाते हैं और एक परफेक्ट फ्रीडम एक्सपीरियंस करते हैं। किस चीज़ से फ्रीडम होती है हमारी? स्लॉथ से। इनर्शिया को स्लॉथ कहा गया है, इमोशन को रेस्टलेसनेस कहा गया है। रेस्टलेसनेस से और इनर्शिया से, तमस से फ्रीडम को ही बोलते हैं प्योर सत्व। तो एनर्जी का लेवल का ऊपर नीचे का होने का सवाल नहीं है, ये सवाल है कि आप सत्व में रहते हैं, प्योर सत्व में, या मिक्स्ड गुणों में रहते हैं। तो ये आदमी कहता है ठीक है, मैं समझ गया, अगर आपके हिसाब से हमको सत्व में रहना चाहिए तो सत्व को स्ट्रेंथन कैसे करें, उसको प्योरीफाई कैसे करें, उसमें से तमस और रजस को कैसे हटाएं। निसर्ग कहते हैं सत्व को तुम्हें स्ट्रांग नहीं बनाना है, वो शुरू से ही प्योर है और स्ट्रांग है, वो सूरज की तरह है, दूर चमकता हुआ। वो तुम्हें लग सकता है कि सूरज में क्लाउड इकट्ठा हो गया है, बादल हो गया है, धुंध लग गई है, लेकिन वो देखने वाले की नज़र से है। तुम ये देखो कि किस वजह से तुम्हारे अंदर में सत्व छुपा हुआ है, ऑब्स्ट्रक्शन क्या चीज़ है। सूरज में कोई दिक्कत नहीं होती, बादल के ऊपर ध्यान देना पड़ता है। अब हमारे लिए हमको ये पूछना पड़ेगा, कौन से इमोशंस में मैं फंसा हूँ इस समय, कौन सी एक्टिविटी मैं कर रहा हूँ या किसमें मैं एंगेज्ड हूँ कि मेरे बॉडी में इनर्शिया है, आलस है। ये बोल रहा है सत्व का फ़ायदा क्या है गुरुजी?
निसर्ग बोलते हैं, बोलते तुम बताओ, सच्चाई का, अच्छाई का, बैलेंस का, लाइफ में हार्मनी का या खूबसूरती का क्या यूज़ है? तुम बताओ। ये सब अपने आप में कंप्लीट हैं, इनसे कहीं नहीं पहुंचा जाता, यहीं पहुंचा जाता है। जब चीज़ों को आप अपने आप छोड़ देंगे तो ये सारी चीज़ें, अच्छाई, खूबसूरती, सच्चाई, ये सब दिखना शुरू हो जाती हैं। इसलिए कभी भी कोशिश मत करो कि मैं इसको लाने की कोशिश करूं सत्व को। जब तुम इनको एक्सपीरियंस करोगे पूरी तरह से, उसी अवेयरनेस को सत्व कहा जाता है। सत्व को यूज़ करके तुम कहीं पहुंच नहीं सकते हो, और सत्व भी तुम्हारा इस्तेमाल नहीं करती है, ये तुमको भर देती है। जो भी तुम्हारे अंदर में कमियां हैं उसको भर देती है। बोलता ठीक है, मैं समझ गया कि सत्व के साथ तो मैं कुछ नहीं कर सकता, तो मुझे काम करना पड़ेगा तमस के साथ और रजस के साथ, तो उसके साथ मैं कैसे डील करूं? बोलती ये बड़ा आसान है, देखो उसका असर, तमस का और रजस का तुम्हारे ऊपर और तुम्हारे अंदर क्या असर पड़ रहा है। वो जिस समय काम कर रहे हैं, उस समय, जिस समय हो रहा है एक्टिविटी, उस समय उसकी एक्टिविटी को देखो। तमस जब तुम्हारे थॉट्स में एक्सप्रेस होता है, उसकी भाषा को देखो, अपने वर्ड्स में तमस को देखो, अपने डीड्स में, अपने एक्टिविटीज़ में देखो। और जब तुम देखते रहोगे, देखते रहोगे, धीमे धीमे उसका जो ग्रिप है तुम्हारे ऊपर वो ढीला होना शुरू हो जाएगा और उसी में से सत्व की रोशनी चमकेगी। ये कोई मुश्किल चीज़ नहीं है और कोई छुपी हुई चीज़ नहीं है, बट केवल कोशिश करते रहना है, कोशिश करते रहना है ईमानदारी से, और सक्सेस तो मिलेगी ही मिलेगी। मुझे उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो से कुछ मदद हुई होगी। इस पूरी सीरीज़ को देखने के लिए आप ZENOGA advance basic course join कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि हम इस तरह का लाइव सेशन करें आपके साथ, तो आप ज़ेनोविले बनाने में हमारी मदद करिए, डोनेट करिए। Thank you.